Hi everyone, hi Pakistan, we are back with another naat, Ramzan चल रहा है और में रहाल से लास्ट दस रोजे रह गए है रमजान के स्टारट में आतिव असलम की naat को हमने रियाग किया था अल्ला हूँ अल्ला हूँ जो के बहुत ही खुबसरी थी, बहुत ही soul-touching थी, बहुत ही soulful थी एक और naat आतिवा सुनने अपने चैनल पे निकाल दिये, उसको सुनने वाले हम, it's gonna be a good ride, very peaceful one, बहुती spiritual होने वाला है सीन, तो बाते बात में कर लेंगे, भी हम सुनने लेंगे 3, 2, 1, go नमीदानं कुझा रफ्तं सफर सदियों से जारी है मेरे आका मुहबत आपकी इस दिल पे तारी है कोई समझे नहीं मुम्किन किसी को कैसे समझाओं कोई समझे नहीं मुम्किन किसी को कैसे समझाओं जो मेरे दिल की हालत है फक्त आका को बतलाओं किसी के भी गुआ में हो नहीं मुम्किन नहीं मुम्किन किसी को भी जहां में हो नहीं मुम्किन मुझे है आप से जितनी मुहबत या रसूल आल्ला मुझे है आप से जितनी मुहबत मैं सद के या रसूल अल्हा हुए है लवज भी साकिन नमी आँखों में ठहरी है मोहबत आपके जमजम के कुए से भी गहरी है सही करती है ये आखे तेरी गलियों तेरे तरकी कभी ना लेन कोच्चु में कभी मस्जिद के मिंबर की किसी के भी गुमा में हो नहीं मुंकिन नहीं मुंकिन किसी को भी जहां में हो नहीं मुंकिन नहीं मुंकिन मुझे है आप से जितनी मुहबत या रसूल आल्ला मसद के या रसूल आल्ला मसद के या रसूल आल्ला मसद के या रसूल अल्दा जे रातु या रसूल अल्दा पसे जितनी या रसूल अल्दा मैंने कभी ये नाथ नी सुनी ये पुरानी दुनिया मुझे लगता है कि नया कुछ लिखा है आतिफ असलम ने लिखिये मैंने क्रेड़िट नहीं देखे वगर न्यू नाथ है ये प्राबली मैंने इसको कभी सुना वे सो ब्यूटिफाई नाथ ये असलम की आवाज इतनी खूँसर हैं लोग हलाके मजाख उड़ाते रहते हैं कुछ ने कुछ उस पर फजूल सी बाते कहते रहते हैं मगर मैं उन में से हूँ जो के सबसे वड़ी फैन हूं उनकी बज़े उनकी आवास बहुत अच्छी लगते हैं और मैं उनके ही आवास के साथ बड़ी हुई हूई हूँ गानों की फॉम में और नाथ में और भी प्यारी लगती है उनकी आवास सुनके बहुत सकून मिल रहा था, बहुत ही सोलफुल था, बहुत ही पीसफुल था, बहुत ही स्पिरिच्वल फील हो रहा था, मेडिटेटिंग था और आप बिलकुल ही ट्रांसेंट कर जाते हो, आप बिलकुल ही अगुम हो जाते हो उस आवाज में, आप बिलकुल आपको एकना सकून और इत्मिनान फील होने लगता है उस आवाजों में, उस म्यूजिक में वीडियो बहुत ही सिंपल, बहुत ही खुब सिर थी इट सर्फड तर परपस जो एक नात और हम्त का परपस होता है आपका स्परिच्वल फील करवाना आपका एक कनेक्शन फील करवाना गौड के साथ तो इट डिट दाट फो मी अमेजिंग स्टाफ, गुड स्टाफ और जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था उस पे वो पूरी तरह उतरे हैं खुबसरत नात थी आपको कैसी लगी? लेट में लो इन दे कॉमेंट्स और आप लोगों से मिलेंगे नेक्स रातिव असनम की किसी रियाक्शन पे तब ते के लिए ख्याल रखो मेरा सब्सक्राइब दिस वन, फॉलो मी अन इस्ट्रेगाम डाइड मैं मुना, ओ बाई, लव यू गूर नाइट, रमजान मुबारिक सारे रोजे रोजे रखें और फिर एद पे मिल दें